नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हमारे देश के अंदर एक बहुचर्चित मुद्दा फिलहाल चल रहा है, वो है हमारे देश के पहलवानों का जो प्रोटेस्ट है। प्रोटेस्ट चल रहा है सांसद या कहें कि पूर्व जो WFI के चेयरमैन हैं बृजभूषण शरण सिंह, उनके खिलाफ जो मामला चल रहा था, उनकी गिरफ्तारी को लेकर जो डिमांड चल रही थी, उनके ऊपर आरोप लगाए गए थे, उसके चलते पुलिस ने फाइनली चार्जशीट दाखिल कर दी है और एक मामले में इनको मिल चुकी है क्लीन चिट। क्लीन चिट के साथ आप एक नाम आजकल सुन रहे होंगे जिसको हम जानते हैं क्लोजर रिपोर्ट के नाम से। क्लोजर रिपोर्ट क्या होती है, साथ में FIR जो दर्ज कराई गई थी FIR क्या होती है और चार्जशीट क्या होती है, क्या-क्या आरोप इनके ऊपर लगाए गए हैं, किस प्रकार से जांच आगे बढ़ेगी, अपडेट के साथ आपके सामने उपस्थित है इस सेशन के साथ में। आप जानते हैं इनको, इनके खिलाफ देश के जो पहलवान हैं हमारे, उन्होंने आरोप लगाए थे और इनकी गिरफ्तारी की मांग की थी। लंबे समय से इनके ऊपर जांच चल रही थी। हालांकि FIR तक दर्ज कराने को लेकर पहलवानों को काफ़ी लंबा एक प्रोटेस्ट करना पड़ेगा, इसीलिए FIR वाला जो सेशन था वो भी आपके साथ साझा किया था। सबसे पहले जान लेते हैं कि ये FIR क्या होती है। असल में FIR कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है। FIR जो है संज्ञेय अपराधों के अंदर जो कॉग्निजेबल ऑफेंस होते हैं उनके अंदर जो पुलिस को कोई व्यक्ति जाकर कोई भी शिकायत दर्ज कराता है, किसी भी प्रकार की ये शिकायत हो सकती है। जब शिकायत पुलिस के द्वारा दर्ज कराई जाती है, पुलिस के साथ दर्ज कराई जाती है, उस प्रथम दृष्टता शिकायत को जब पुलिस अपने रजिस्टर के अंदर रिकॉर्ड कर लेती है, उसी को बोला जाता है FIR, यानी कि first information report. First information report पहली बार व्यक्ति जाता है, शिकायत अपनी दर्ज कराता है, शिकायत लिख ली जाती है, उसी को सिंपली FIR या फिर फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट बोला जाता है। जो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होते हैं उनके अंदर इसी रिपोर्ट को NCR बोला जाता है। नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट के नाम से, NCR के नाम से हम इसको जानते हैं। तो FIR क्या है वो हम समझ चुके हैं। FIR इनके खिलाफ काफ़ी पहले दाखिल हो चुकी थी। FIR के बाद मांग चल रही थी इनकी गिरफ्तारी को लेकर। अब गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने चार्जशीट फाइनली दाखिल कर दी है। Delhi police files closure report, एक तो दाखिल की गई है क्लोजर रिपोर्ट, क्या होती है ये इसकी चर्चा करेंगे। Seeking cancellation of POCSO case against Brijbhushan. POCSO क्या है ये? Protection of children from sexual offence, मतलब बच्चों के लिए या बच्चों के साथ हो रहे यौन दुर्व्यवहार को रोकने के लिए, या फिर कहें कि किसी बच्चे के साथ यौन दुर्व्यवहार हुआ है उसके लिए सजा के प्रावधान किए गए हैं पॉक्सो के अंदर। पॉक्सो जो है एक एक्ट है, पॉक्सो एक कानून है। तो असल में बृजभूषण के खिलाफ जो रिपोर्ट लिखी गई थी वो दो रिपोर्ट लिखाई गई थी। एक थी छह पहलवान थे जिसके अंदर छह महिला पहलवान थी, उनके द्वारा एक रिपोर्ट लिखाई गई है, ये तो है एक रेगुलर रिपोर्ट। उसके बाद एक माइनर पहलवान आई थी बीच में, माइनर पहलवान कहें कि नाबालिग पहलवान ने एक रिपोर्ट लिखाई थी जिसको, जिसके अंदर यौन दुर्व्यवहार की बात की गई थी। तो दूसरी रिपोर्ट जो हुआ करती थी वो नाबालिग के द्वारा लिखाई गई थी, इसीलिए इनके ऊपर पॉक्सो वाला मामला लगा हुआ था।
अब पॉक्सो वाला जो मामला था, नाबालिग पहलवान जो हैं वो अपने बयान से पलट गई हैं। अपनी जो FIR दर्ज कराई थी दूसरी वाली, वो ले ली है वापस। अब जब FIR वापस ले ली जाती है, FIR जब वापस, शिकायत वापस ले ली गई, शिकायत वापस लेने के बाद हालांकि अपने बयान तो बदल दिए गए, लेकिन पुलिस के पास रिकॉर्ड के अंदर वो लिखा हुआ था, पुलिस के पास FIR वो दर्ज थी, तो उस FIR को ख़त्म करने के लिए, उसके ऊपर जो चार्जेस थे उनको ख़त्म करने के लिए, केस को क्लोज करने के लिए, केस को बंद करने के लिए एक रिपोर्ट फाइल की जाती है पुलिस के द्वारा। इसी को हम जानते हैं क्लोजर रिपोर्ट के नाम से। तो पॉक्सो वाला जो केस है उसके अंदर क्लोजर रिपोर्ट दाखिल कर दी गई है। Delhi police charges ex WFI chief Brijbhushan with molestation, मतलब जो इनके ऊपर मॉलेस्टेशन के, स्टॉकिंग के चार्ज लगे हैं, उनसे इन्हें चार्ज कर दिया है। Chargesheet against Brijbhushan, chargesheet इनके खिलाफ दाखिल कर दी गई है। अब समझते हैं थोड़ा सा कि ये चार्जशीट होती क्या है। इसके लिए हमें समझना होगा थोड़ा सा प्रयास। कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति की जब शिकायत करता है तो शिकायत के बाद लिखी जाती है FIR, जिसको हम फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट के नाम से जानते हैं। जब पुलिस FIR लिख ली जाती है, पुलिस जब FIR लिख ली, लिख लेती है तो क्या व्यक्ति की गिरफ्तारी तुरंत कर दी जाती है? तो असल में ऐसा जो है पुलिस के विवेक के ऊपर छोड़ दिया जाता है और पुलिस जो है कानून का सहारा लेती है और अपने विवेक का प्रयोग करती है कि किसी व्यक्ति के खिलाफ, फॉर एग्जाम्पल व्यक्ति ए के खिलाफ कोई रिपोर्ट दर्ज कराई गई है तो ए व्यक्ति किस प्रकार की प्रवृत्ति क्या है, पुलिस इसको देखती है और जो आरोप लगाए गए हैं, यदि पुलिस को लगता है कि हाँ ये आरोप जो है फिलहाल ठीक हैं, उसके बाद पुलिस जो है हल्की फुल्की सी जांच करती है, अपने विवेक का प्रयोग करती है और व्यक्ति को कस्टडी में अपनी ले सकती है। जब व्यक्ति को अपनी कस्टडी में, हिरासत में ले लेती है और उसके बाद 24 घंटे के अंदर व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के पास भेजना होता है या मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। मजिस्ट्रेट जो हैं व्यक्ति की जो FIR है उसको देखते हैं और फैसला लेते हैं कि इस व्यक्ति का आगे क्या करना है। जांच के बाद या कहें मजिस्ट्रेट को लगता है कि इस व्यक्ति को यदि सात साल से कम कोई सजा वाला प्रावधान का कोई मामला है तो उसमें मजिस्ट्रेट के द्वारा जमानत दे दी जा सकती है व्यक्ति को। अब ये जमानत क्या होती है? जमानत होती है कि कोई व्यक्ति यदि पुलिस से वादा करता है कि जब भी उसको बुलाया जाएगा तब वो हाजिर होगा और उससे थोड़ी सी सिक्योरिटी मनी ले ली जाती है, सिक्योरिटी ले ली जाती है, जिसको हम जमानत बोलते हैं, और उसको छोड़ दिया जाता है, वो अपने कार्य कर सकता है। इसी को जो है जमानत बोला जाता है। तो मजिस्ट्रेट जो है उसको व्यक्ति को एक तो जमानत दे सकते हैं कि जब आप बुलाए जाओगे तब आपको हाजिर होना होगा, तो जमानत दे दी जाती है। या फिर जो जज है या कहें मजिस्ट्रेट जो हैं वो कह सकते हैं कि इस व्यक्ति को कस्टडी में ले लिया जाए, यानी कि जेल अभी तक भेज, जेल तो भेज दिया जाएगा, लेकिन अभी तक आरोप तय करने के बाद जेल नहीं भेजा जाएगा। यदि लगता है कि ये व्यक्ति आपराधिक प्रवृत्ति का है तो इसको जो है जमानत नहीं देनी चाहिए और इसको कस्टडी होनी चाहिए। और कस्टडी भी दो तरह की हो सकती है। एक, पुलिस डिमांड कर, करती है कस्टडी, यदि पुलिस की जांच पूरी ना हुई हो या जांच के अंदर व्यक्ति की आवश्यकता पुलिस को होती है तो पुलिस डिमांड जब कस्टडी करती है और जज मजिस्ट्रेट के द्वारा पुलिस को हाथ हैंड ओवर कर दिया जाता है व्यक्ति को, तो उसको बोला जाता है पुलिस कस्टडी। पुलिस कस्टडी के अंदर पुलिस के अंदर ये व्यक्ति रहता है और पुलिस इससे पूछताछ करती है। और दूसरा होता है मजिस्ट्रेट जब अपनी कस्टडी में इस व्यक्ति को रखते हैं, उसमें पुलिस के अधिकार जो है नहीं रहते हैं। हालांकि पुलिस ही गिरफ्तार करती है, पुलिस ही जेल के अंदर देखरेख करती है, लेकिन पूछताछ वगैरह जो होगी वो सारी की सारी मजिस्ट्रेट के आधार पर ही होगी, जिसको बोला जाता है जुडिशियल कस्टडी। कस्टडी दो प्रकार की, एक पुलिस कस्टडी, एक जुडिशियल कस्टडी। अब कस्टडी के बाद जो नंबर आता है वो आता है इन्वेस्टिगेशन का, क्योंकि FIR हो गई है, व्यक्ति को या तो जमानत मिल गई या फिर उसको पकड़ लिया गया है। अब पुलिस करती है जांच। पुलिस जब जांच करेगी, FIR के अंदर जो जो तथ्य लिखे गए हैं पुलिस के द्वारा जांच की जाती है। जांच के अंदर पुलिस के ऊपर बर्डन होता है, बर्डन ऑफ प्रूफ या कहें कि एविडेंस। पुलिस को जो है सबूत जुटाने होते हैं। सबूत जुटाने के साथ ही एक आरोप पत्र पुलिस के द्वारा तैयार किया जाता है, जिसके अंदर विद सबूत, सबूत के साथ में कि हाँ इस व्यक्ति के व्यक्ति को इन इन बातों का दोषी पाया गया है। अपराध के केस में आईपीसी काम करता है, यानी कि Indian penal code. Indian penal code के अंदर ये एक नियम को, नियम का पूरा एक एक्ट बनाया हुआ है, कोड है, ये पूरी तरह से कोडिफाइड लॉ है। इसके अंदर हर प्रकार के जो अपराध हैं उनके लिए अलग-अलग धाराएं, अलग-अलग सेक्शंस लिखे हुए हैं। धाराओं के अगेंस्ट जब उसके अंदर आईपीसी के अंदर जो प्रदत्त धाराएं हैं उनके संज्ञान में लेते हुए पुलिस के द्वारा जब आरोप पत्र के अंदर आरोप तय किए जाते हैं, साथ में साक्ष्य जुटाए जाते हैं, यानी कि सबूत जुटाए जाते हैं, गवाह तैयार किए जाते हैं, पुलिस के द्वारा बयानबाजी ली जाती है, बयान किए जाते हैं, उस सब के साथ में आरोप पत्र तैयार होता है। इसी को हम बोलते हैं चार्जशीट। इसको तैयार करने में समय काफ़ी लग जाता है क्योंकि पुलिस के ऊपर बर्डन होता है कि एविडेंस लाए जाएं। अब ये जो आरोप पत्र है ये दाखिल कर दिया गया है, मतलब कुल मिलाकर इसका है कि जो जो धाराएं आरोप पत्र के अंदर चार्जशीट के अंदर लगाई गई हैं, अब मजिस्ट्रेट के सामने वो आरोप पत्र जाएगा। आरोप पत्र के अंदर जो कुछ धाराएं लगाई गई हैं पुलिस ने अपने साक्ष्य प्रस्तुत किए हैं। अब उस आरोप पत्र के आधार पर सुनवाई होगी केस की। आरोप पत्र क्या है आप समझ चुके होंगे। तो ये चार्जशीट जो है बृजभूषण के खिलाफ दाखिल कर दी गई है। कौन-कौन सी धाराएं लगाई गई हैं, कौन-कौन सी धाराएं हैं आईपीसी की, इंडियन पेनल कोड की, जो कि लगाई गई हैं। तो एक सबसे पहली जो धारा लगाई गई है वो है धारा तीन सौ चौवन। अब ये तीन सौ चौवन क्या है? तो भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन के अनुसार जो भी कोई किसी स्त्री की लज्जा भंग करने या फिर यह जानते हुए कि ऐसा करने से वह कदाचित उसकी लज्जा भंग करेगा के आशय से उस स्त्री पर हमला या आपराधिक बल का प्रयोग करता है तो उसे एक अवधि के लिए कारावास की सजा। अभी सजा क्या है इसके अंदर ये जान ली हमने कि क्या क्या इसके प्रावधान है। सजा क्या होती है, एक वर्ष से लेकर पाँच वर्ष तक की सजा इसको हो सकती है, साथ में आर्थिक दंड भी दिया जा सकता है। पहली चार्जशीट के अंदर विवरण है तीन सौ चौवन का, फिर है तीन सौ चौवन ए या फिर तीन सौ चौवन का, इसको तीन सौ चौवन ए भी आप बोल सकते हैं। भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन ए के अनुसार कोई जो व्यक्ति किसी महिला को गलत निगाह रखते हुए छूता है या उसे शारीरिक संबंध बनाने के लिए कहता है या उसे उसकी इच्छा के विरुद्ध अश्लील साहित्य पुस्तकें दिखाता है या उस महिला पर अश्लील टिप्पणी छींटाकशी करता है, ये होते हैं, ये है इसका प्रावधान। वह यौन उत्पीड़न का दोषी होगा और उसे किसी एक अवधि के लिए कारावास की सजा या और जिसे तीन वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है या फिर आर्थिक दंड या फिर दोनों से दंडित किया जा सकता है। तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए। इसके बाद एक धारा और लगाई गई है जिसको हम जानते हैं तीन सौ चौवन डी या फिर तीन सौ चौवन घा। इसके अंदर क्या है, तो भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन घा के अनुसार इस धारा के तहत किसी लड़की या महिला का पीछा करना जैसी वारदातें शामिल है, जिसको इंग्लिश में हम स्टॉकिंग के नाम से जानते हैं। स्टॉकिंग, स्टॉकिंग करने की ये धारा है जिसमें पहली बार यदि व्यक्ति दोषी पाया जाता है तो उसको तीन साल तक की सजा और जुर्माना हो सकता है, और अगर व्यक्ति दूसरी बार इस तरह की वारदात में दोषी पाया जाता है तो उसे पाँच साल तक की कैद और जुर्माना दोनों भी हो सकते हैं या फिर एक सजा हो सकती है। तो ये तीन धाराएं इनके ऊपर लगाई गई हैं। अब ये धाराएं क्यों लगाई गई हैं? क्योंकि जब एक प्रश्न पूछा गया था एक पत्रकार के द्वारा अनुराग ठाकुर, जो कि वर्तमान में हमारे केंद्रीय खेल मंत्री हैं, इन्होंने जवाब दिया था उसमें कि we are not saving anyone. सरकार के ऊपर तमाम आरोप लगे कि सरकार बृजभूषण सिंह को बचाना चाहती है। अनुराग ठाकुर जो है अपनी चुप्पी तोड़ते हैं इसके ऊपर और कहते हैं कि हम किसी को नहीं बचा रहे हैं। पाँच जून की आप ये खबर पढ़ते हैं। पाँच जून के बाद तारीख आप देखते हैं, ये है सात जून, उसके दो दिन बाद, दो दिन बाद खबर मिलती है कि जो हमारे खेल मंत्री हैं अनुराग ठाकुर साहब, वो मुलाकात करते हैं रेसलर्स के साथ। लगभग छः घंटे का डिस्कशन इनके साथ होता है और अनुराग ठाकुर आश्वासन देते हैं कि पंद्रह जून तक, पंद्रह तारीख तक जो चार्जशीट है वो दाखिल कर दी जाएगी। जो मांगे की गई थी इनके द्वारा कि एक तो चार्जशीट दाखिल कर दी जाए, चार्जशीट के साथ में जो WFI है उसके चुनाव फिर से हो जाएं, दोनों की दोनों इनकी डिमांड जो है वो पूरी हो चुकी हैं। Probe against Brijbhushan Singh by June पंद्रह, ऐसा कहा गया था कि जून पंद्रह तक इनके खिलाफ आरोप पत्र पुलिस के द्वारा दायर कर दिया जाएगा, आश्वासन दिया गया था। और पंद्रह तारीख की आप खबर देखते हैं कि ये आरोप पत्र जो है दाखिल कर दिया गया है। इसी के साथ आठ जून, सात जून को अनुराग ठाकुर ने कहा था कि 15 जून तक FIR दर्ज कर दी जाएगी। उसके बाद 7 तारीख के बाद 8 की ये आप खबर सुनते हैं कि माइनर रेसलर, जो दूसरी FIR दर्ज की गई थी नाबालिग के द्वारा, minor wrestlers new statement in case against federation chief की नया स्टेटमेंट आ गया है, उन्होंने अपना बयान बदल दिया है। भारतीय कुश्ती महासंघ के निवर्तमान अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ यौन उत्पीड़न के मामले में 17 साल की नाबालिग पहलवान के पिता ने यू टर्न ले लिया। उन्होंने कहा WFI ने उनकी बेटी के साथ कथित तौर पर भेदभाव किया, जिसके बाद उन्होंने गुस्से में आकर भाजपा सांसद के खिलाफ ऐसे गंभीर आरोप लगा दिए थे। न्यूज़ 18 को दिए गए इंटरव्यू में नाबालिग पहलवान के पिता ने स्पष्ट रूप से कहा कि उन्होंने कोर्ट में बयान बदला है पर केस वापस नहीं लिया है। पिता ने कहा, जिस समय पहलवानों ने धरना शुरू किया था और बताया था कि बृजभूषण पहलवानों के साथ छेड़छाड़ दुर्व्यवहार करते हैं, तो मैंने भी सोचा कि मेरी बेटी के साथ भेदभाव हुआ है, कुश्ती फेडरेशन ने भेदभाव किया था, लेकिन इसीलिए गुस्से के कारण हमने दो तीन चीज़ें इसके अंदर और जोड़ दी। अब मैंने किसी डर या दबाव में ये बयान नहीं बदला है। बृजभूषण के खिलाफ छेड़छाड़ के आरोप से नाबालिग पहलवान के पिता पूरी तरह से पलट गए हैं। उन्होंने कहा, बृजभूषण शरण पर अब छेड़छाड़ के आरोप नहीं है। मतलब कुल मिलाकर जब नाबालिग पहलवान ने छेड़छाड़ के आरोप वापस लग, ले लिए तो पॉक्सो वाला जो मामला था, पॉक्सो वाला मामला पूरी तरह से गायब हो जाता है और पॉक्सो के खिलाफ जो है, इनके खिलाफ जो पॉक्सो के चार्जेस थे वो खत्म हो जाते हैं। अगर पॉक्सो वाले चार्जेस इनके ऊपर चार्जशीट में लगे होते तो बृजभूषण फिलहाल गिरफ्तार हो चुके होते, क्योंकि पॉक्सो का मामला सात साल से ऊपरी सजा वाला होता है। नाबालिग पहलवान जो है क्या बयान बदले हैं? पहले बयान दिया था कि बृजभूषण ने जबरन खींचा, हाथ कंधे से नीचे ले गया, कमरे में बुलाकर जबरदस्ती शारीरिक संबंध बनाने की कोशिश की। और जो फिलहाल बयान दिया है उसके आप देखते हैं कि मेरे साथ ट्रायल में भेदभाव किया गया, विरोध करने पर कहा गया कि खेलना हो तो खेलो वरना दूसरे एथलीट को विजेता घोषित कर दिया जाएगा। अब ये बयान बदल लिया गया है। इसी के चलते विनेश फोगाट जो कि रेसलर हैं, प्रोटेस्ट कर रही हैं, इन्होंने कहा ये बेटियाँ एक एक करके हिम्मत हार जाएँ, इंसाफ की इस लड़ाई में हो रही देरी के कारण परमात्मा सबको हिम्मत दे। डर और भय के माहौल में क्या बेटियों को इंसाफ मिल पाएगा? इस प्रकार से इनके द्वारा ट्वीट किए जाते हैं। Delhi police files closure report. Closure report क्या होती है आप समझ चुके होंगे। मजिस्ट्रेट के सामने ये रिपोर्ट पेश की जाएगी जिससे कि केस को क्लोज कर लिया जाएगा, यानी कि जो आरोप लगे हुए हैं FIR के अंदर उनको खत्म कर दिया जाएगा और जो केस दूसरा वाला चल रहा है उन आरोपों के आधार पर नई नए सिरे से कार्यवाही की जाएगी। क्लोजर रिपोर्ट की क्या हमारे उसके कानून के अंदर है कोई प्रावधान? तो दंड प्रक्रिया संहिता, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड सीआरपीसी के नाम से जानते हैं जिसको, 1973 का ये एक्ट है, उसकी धारा एक सौ उनहत्तर के तहत क्लोजर रिपोर्ट दी जाती है। इस खंड के केवल अवलोकन से यह कहा जा सकता है कि आपराधिक प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा एक सौ उनहत्तर के तहत एक क्लोजर रिपोर्ट एक रिपोर्ट है जो पुलिस या जाँच एजेंसियों द्वारा जो पुलिस या जांच एजेंसियों द्वारा विद्वान मजिस्ट्रेट या संबंधित अदालत को प्रस्तुत की जाती है, जिसमें कहा गया है कि आरोपी के खिलाफ उचित जांच के बाद उसे कथित अपराध से जोड़ने के लिए कोई सबूत या संदेह के लिए उचित आधार नहीं मिले। जब आधार नहीं मिलते हैं तो इसी को क्लोजर रिपोर्ट बोला जाता है। और अगर अभियुक्त हिरासत में है तो उसे रिपोर्ट दाखिल करने के बाद कुछ शर्तों जैसे कि बॉन्ड निष्पादित करना, जमानत प्रदान करना, मजिस्ट्रेट के सामने पेश होना आदि पर रिहा कर दिया जाएगा। जांच अधिकारियों को मजिस्ट्रेट को एक रिपोर्ट प्रस्तुत करने का अधिकार दिया गया है कि अभियुक्त को मजिस्ट्रेट को अग्रेषित करने का औचित्य साबित करने के लिए कोई सबूत या संदेह के लिए उचित आधार नहीं है। यही है क्लोजर रिपोर्ट। आप जानते हैं पॉक्सो क्या है, तो 2012 में ये एक्ट लाया था, protection the protection of children from sexual offence, ये एक्ट है पूरा 2012 का, जो प्रावधान आप समझ चुके हैं। दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ 1000 पन्नों की चार्जशीट दाखिल कर दी है। अब एक बड़ा प्रश्न मन के अंदर लोगों के उठा हुआ है कि क्या पुलिस सरकार की कठपुतली बनकर काम करती है कि अब तक पुलिस ने FIR तक दर्ज नहीं की थी और पहलवान लगातार विरोध कर रहे थे, लगातार कोशिश की जा रही थी, लेकिन चार्जशीट दाखिल नहीं की। जैसे ही एक मंत्री जी आते हैं, मंत्री जी कहते हैं कि 15 तारीख तक FIR दर्ज कर दी जाएगी और 15 दिन के अंदर 1000 पन्नों की FIR, लगभग हफ्ता भर के अंदर 1000 पन्नों की FIR पुलिस के द्वारा दाखिल कर दी जाती है। तो इस मामले पर पुलिस का कहना है कि पुलिस के द्वारा कहा गया है कि जो FIR या कहें कि जो चार्जशीट हमने दाखिल की है वो 15 तारीख की जो डेडलाइन थी तो डेडलाइन पूरी कर दी गई है, लेकिन अभी भी कुछ आरोप ऐसे हैं जिनके लिए सबूत जुटाना या फिर अभी जांच रह गई है, जांच पूरी नहीं हो पाई है। और जब जांच पुलिस की पूरी होगी तो एक और चार्जशीट, मतलब ये जो चार्जशीट है इसी को पूरा करने वाली पूरक चार्जशीट या फिर सप्लीमेंट्री चार्जशीट अलग से पुलिस के द्वारा बाद में दाखिल कर दी जाएगी। ये मामला पुलिस के द्वारा बताया गया है। 1000 पन्नों की चार्जशीट को दो अलग-अलग अदालतों में दाखिल किया गया है। इस बीच पॉक्सो मामले में पुलिस ने क्लोजर रिपोर्ट दाखिल की है। पुलिस ने कहा कि इस मामले में कोई पुख्ता सबूत नहीं है। पुलिस ने बृजभूषण पर पॉक्सो केस वापस लेने की अर्जी भी लगाई है। सरकारी वकील ने कहा कि फाइनल रिपोर्ट कोर्ट में फाइल की गई। पॉक्सो मामले में 4 जुलाई को सुनवाई होगी। बताया जा रहा है कि पुलिस ने 550 पेज की कैंसिलेशन चार्जशीट भी दाखिल किया है, closure report cancellation chargesheet. Mahavir अखाड़े, जिसके कि ये सारे के सारे पहलवान हैं, उनके सभी लोगों ने बृजभूषण के खिलाफ बयान दर्ज कराए हैं। पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी सूत्र ने इसकी पुष्टि की है। पुलिस, दिल्ली पुलिस के वरिष्ठ सूत्रों का कहना है दिल्ली पुलिस को पीड़ित दो पहलवान और WFI ने सिर्फ फोटो उपलब्ध कराए हैं। इन फोटो की संख्या कई सौ है। सभी फोटो की जांच कर ली गई है, इनमें कोई आपत्तिजनक बात सामने नहीं। अब ये सबूत जो पेश करने की बात थी, क्योंकि चार्जशीट दाखिल जब की जाती है तो ये जो पहलवान थे इनसे सबूत मांगे गए थे पुलिस के द्वारा और पहलवानों ने अपने सबूत दिए हैं। सबूत के अंदर फोटो हो सकते हैं, वीडियो हो सकती हैं, या फिर कहें कोई टिकट है या कोई अन्य सामग्री है, वो आ सकती है प्रयोग में। तो ये सारे के सारे जो सबूत हैं उनको दाखिल किया जाएगा। पुलिस के सूत्रों का कहना है कि वीडियो ना तो पीड़ित पहलवानों ने उपलब्ध कराई है और ना ही WFI ने दी है। एक वरिष्ठ पुलिस सूत्र ने बताया कि दिल्ली पुलिस के पास आरोपी बृजभूषण के खिलाफ सिर्फ पीड़ित महिला पहलवानों के बयान, 25 लोगों की गवाही और फोटो हैं। विदेशी कुश्ती संघों ने अभी तक कोई सहायता नहीं की है, नहीं है कॉल डिटेल। असल में सबूत की जो बात चल रही है, 1000 जो सप्लीमेंट्री चार्जशीट की हमने अभी बात की थी, उसके अंदर जो विदेशी कुश्ती संघ हैं उनको पुलिस ने भेजा था कि जब ये लोग गए थे आपके यहाँ पर कोई भी टूर्नामेंट खेलने, उस समय के कोई फ़ोटो हो, कोई वीडियो हो, वो सारे के सारे प्रोवाइड कराए जाएं पुलिस के लिए। ऐसे ही जो कंपनीज़ हैं, पिछले 10 साल का कॉल डिटेल्स मांगी गई हैं कंपनी से, लेकिन कंपनीज़ के पास 10 साल की कॉल डिटेल्स नहीं होती हैं। इसके चलते जो सबूत हैं अभी तक पूरी तरह से मिल नहीं पाए हैं। WFI के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण सिंह पर छह महिला पहलवानों के यौन शोषण केस में बनी चार्जशीट में नए खुलासे हुए हैं। सूत्रों के मुताबिक दिल्ली पुलिस की जांच में छह में से छह में से दो महिला पहलवानों के साथ छेड़छाड़ और एक का रास्ता रोकने या पीछे करने का मामला सामने आया है। दिल्ली पुलिस को कॉल डिटेल्स से कुछ खास हाथ नहीं लगा है। इसकी वजह यह है कि टेलीकॉम कंपनियां एक साल से ज़्यादा का कॉल रिकॉर्ड नहीं रखती हैं। चार्जशीट पेश होने के बाद साक्षी मलिक ने कहा, अब स्पष्ट हो गया है कि बृजभूषण कसूरवार है। साक्षी ने कहा, हमारे वकील ने चार्जशीट की कॉपी के लिए एप्लीकेशन दे दी है ताकि हम जल्द से जल्द उस पर लगाए गए चार्ज के बारे में पता लगा सकें। हम देखेंगे कि वह चार्ज सही है या नहीं। सभी चीज़ों को देखने के बाद अगला कदम उठाएंगे। यह भी देखेंगे कि हमारे साथ किए गए वादे पूरे हुए हैं या नहीं, जिनमें हमारे ऊपर दर्ज FIR वापस लेने की बात भी शामिल है। रास्ता रोकने या जो स्टॉकिंग का जो केस है इनके ऊपर, वो है 2012 का केस, उसके अंदर FIR दर्ज हुई है। दिल्ली पुलिस की सूत्रों के मुताबिक बृजभूषण पर जो रास्ता रोकने या पीछे करने का केस है वो 2012 का है। इसमें शिकायत करने वाली महिला पहलवान ने शिकायत की थी कि बृजभूषण ने एक टूर्नामेंट के दौरान उसकी मां से बात करने बात की और उसे अपने कमरे में बुलाकर कसकर गले लगा लिया था। जब महिला पहलवान घर लौटी तो अलग-अलग बहाने से कई बार उसकी मां के नंबर पर फोन करना शुरू कर दिया। उसने यह भी दावा किया कि बृजभूषण की कॉल से बचने के लिए उसे अपना फ़ोन नंबर तक बदलना पड़ा था। हालांकि इन आरोपों को साबित करने के मामले में कोई टेक्निकल एविडेंस अभी तक नहीं मिले हैं। रेसलर्स के धरने में अब तक क्या-क्या हो चुका है, हालांकि कई सारे सेशन हम अपने चैनल पर कर चुके हैं, उसके बावजूद यदि आप जानना चाहते हैं तो आप इसको एक बार पढ़ सकते हैं या फिर चैनल के ऊपर जो सेशंस मौजूद हैं उनको आप देख सकते हैं। फिलहाल की जो बिल्कुल अपडेट है कि इनके खिलाफ चार्जशीट जो है वो दाखिल हो चुकी है। चार्जशीट देखने के बाद पहलवान जो है अपनी आगे की रणनीति बनाएंगे। एशियन गेम्स में हिस्सा लेना चाहते हैं पहलवान, इसी के चलते ये तैयारी कर रहे हैं अपनी, और नौकरियां इनके द्वारा वापस कर ली गई हैं जब सरकार ने वादा कर दिया था। जो बात कर रहे थे हम इनकी दूसरी डिमांड की कि WFI के इलेक्शन हो जाएं। WFI election जो है वो 6 जुलाई के लिए अब होने हैं। None of Brijbhushan family members to contest. Brijbhushan की परिवार से कोई भी व्यक्ति इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ऐसी बात बोली गई है। हालांकि नेताजी का दबदबा काफ़ी अच्छा है कुश्ती संघ के अंदर। कुश्ती संघ में ब्रिज के कई सारे भूषण हैं, कैसे कैसे आप देखते हैं तमाम जो इनके परिवारीजन हैं, चाहे ये इनके करण भूषण सिंह इनके पुत्र हैं, ये पूर्व उपाध्यक्ष शालिनी सिंह इनकी पुत्री हैं, ये आदित्य प्रताप सिंह ये भी भारतीय कुश्ती संघ से जुड़े हुए हैं, ये भी बिहार कुश्ती संघ से जुड़े हुए हैं। तो काफ़ी सारे लोग इनके परिवार के कुश्ती संघ से जुड़े हुए हैं। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।